चंपारण स्टाइल चिकन या अहुना मटन तो आपने ट्राई किया होगा, पर क्या कभी चंपारण स्टाइल kathal ki recipe ट्राई की है? इतना लाजवाब इसका टेस्ट होता है कि आप इसके दीवाने हो जाओगे। वेजिटेरियंस के लिए अच्छा ऑप्शन है। तो चिकन मटन खाना जाओगे भूल जब बनाओगे चंपारण स्टाइल ये kathal ki recipe. तो बहुत ही लाजवाब ahuna kathal बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ 500 ग्राम्स के करीब kathal और इसे हमने काट लिया है और काट करके इस तरह के छोटे-छोटे पीसेस में आपको रखना है। इसके बाद हम इस्तेमाल करेंगे चार मीडियम साइज़ के प्याज, दो लहसुन ले रही हूँ, बाद में एक लहसुन का और इस्तेमाल किया था मैंने, और दो हरी मिर्च लेना है, साथ ही लेना है अदरक। अब एक बड़ा बर्तन ले लीजिए, उसमें डाल दीजिए kathal. साथ ही हम सारे प्याज को रफली चॉप करके डालेंगे। आठ से दस लहसुन की कलियां लीजिए और अदरक को इस तरह से लंबाई में काट करके डालिए और हरी मिर्च को भी हम काट करके डाल देंगे। अब मसाले ऐड करना है तो दो बड़ी चम्मच मैं ले रही हूँ धनिया पाउडर, एक चम्मच लेना है जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर ज़्यादा नहीं डालना है, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालना है एक बड़ा चम्मच। साथ ही मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच अजवाइन। तो हाथ से इस तरह से क्रश करके डालिए, डाइजेशन के लिए ये बहुत अच्छा होता है, तो अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए। साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कलौंजी, जिसे कि मंगरेल भी कहते हैं, ये आधा चम्मच के करीब है। और ये देखिए यहाँ पे इस्तेमाल करना हरा धनिया और उसे डंठल के साथ डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो एक हैंडफुल धनिया डालिए इसमें और साथ ही मैं अब इसमें डालूंगी स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ नमक थोड़ा ज़्यादा लगता है kathal ki recipe में। और ये देखिए मैं डाल रही हूँ लगभग आधा कप सरसों तेल। ये सारा हम इसमें डाल देंगे, बाद में थोड़े सरसों तेल का हम और इस्तेमाल करेंगे। और ये देखिए यहाँ मैं डाल रही हूँ एक छोटा पैकेट chicken masala. तो ये वेजिटेरियन होता है इसलिए इसे आप डाल सकते हैं। इसकी जगह पे आप गरम मसाला पाउडर या मटन मसाला आता है ना, वो भी आप डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हमें बढ़िया से मिक्स कर लेना, तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है सारी चीज़ों को एक साथ मिक्स करके और हमें इसे कुक करना है। तो बढ़िया से इसे मिला लीजिए पहले। चंपारण स्टाइल चिकन बनाई जाती है मिट्टी की हांडी में, पर आज हम बनाने वाले हैं इसे कुकर में। तो मिट्टी की हांडी में इसे कैसे बनाते हैं वो मैंने शेयर किया हुआ है, लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर सकते हैं। तो इसे हमने अच्छे से मिला लिया है। अब एक कुकर में डालना है दो बड़े चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद इसमें डालिए एक चम्मच जीरा, और जीरा के क्रैकल होने के बाद हम इसमें डालेंगे देखिए सूखी हुई लाल मिर्च। तीखा आप अपने अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। दो तीन डालिए इसमें पत्ता।
तेज।
बस इतना ही डालना है क्योंकि सारे मसाले और फ्लेवर हमने kathal में पहले ही ऐड कर दिए थे। अब सारे kathal को हमें कुकर में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना और रिज़ल्ट एकदम लाजवाब आता है। अच्छे से पहले इसे मिक्स कर लीजिए, ऊपर नीचे कर लेंगे इसे। देखिए इस तरह से। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ मैं ले रही हूँ एक पूरा लहसुन, उसे अच्छे से धो लीजिए और उसे इसमें डाल देना है। तो जो चंपारण स्टाइल चिकन या मटन की रेसिपी बनती है ना, उसकी ये खासियत होती है, स्पेशलिटी होती है, उसमें पूरा लहसुन डाला जाता है। मैं एक डाल रही हूँ, आप चाहो तो दो भी डाल सकते हो। साथ में तीन चार हरी मिर्च डालेंगे और यहाँ देखिए मैं डाल रही हूँ सिर्फ एक कप पानी। इसके बाद अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाली हूँ, जो मैं पहले डालना भूल गई थी। तो जब kathal सारा मिक्स कर रहे थे उस वक्त ही अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालिए। सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे बढ़िया से। और अब क्या करना है, इसका ढक्कन लगा देना है और लो फ्लेम पे इसे धीमी आंच पे धीरे-धीरे पकाना है। लगभग तीन से चार विसल आपको इसमें लगाना है। चार विसल होने के बाद इसे पूरी तरह से ठंडा होने दीजिए। उसके बाद ढक्कन हटाकर हम इसे चेक करेंगे और देखिए वाव, कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही बढ़िया हमारा चंपारण स्टाइल kathal तैयार हुआ है। अब मैं आपको दिखाती हूँ ग्रेवी की थिकनेस। अगर आपको लगे इस वक्त की ग्रेवी थोड़ी पतली है तो इसे थोड़ा सा आप धीमी आंच पे और पका सकते हैं। और देखिए kathal भी अच्छी तरह से गल गया है। और यहाँ देखिए ग्रेवी की थिकनेस मैं दिखाती हूँ, देखिए। और इसे अब चेक कर लेते हैं। तो अभी ये बहुत गर्म है, देखिए kathal भी अच्छे से गल गया है और पूरे घर में इसकी खुशबू फैल गई है। और अब लास्ट में हम इसमें क्या करने वाले हैं, देखिए एक चम्मच मैं यहाँ पे घी ऐड करूँगी, इससे इसका टेस्ट नेक्स्ट लेवल पे पहुँच जाता है। अगर आप चाहें तो घी का तड़का भी लगा सकते, घी में थोड़ा सा डालिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हरी मिर्च और इस पे तड़का लगाइए, इससे इसका कलर और भी ज़्यादा इन्हांस होता है, देखने में बहुत टेम्पटिंग लगता है। अब इस लहसुन का क्या करना है, आप चाहें तो इसके छिलके को हटाकर इस रेसिपी में इसे मिक्स कर सकते हैं या इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। तो है ना बहुत ही बढ़िया और लाजवाब रेसिपी, चावल के साथ चपाती के साथ ये बहुत अच्छी जाती है, तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो एक लाइक तो बनता है और साथ ही हमें ये बताइए कि आप किस शहर या किस सिटी से हमें देख रहे हैं। तो इस तरह की और भी बढ़िया, मज़ेदार और एक्साइटिंग रेसिपी देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए geetanjali's classic cuisine को और बेल आइकन को हिट कीजिए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।
kathal की बहुत सारी रेसिपी मैंने शेयर की हुई है, लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एक्साइटिंग रेसिपी पे। Till then thanks for watching, bye bye and take care.